तो नमस्कार दोस्तों, मैं रघुनंदन कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ias unpad पर। और आज हम पढ़ेंगे यूनिट्स और मेजरमेंट के अंदर लीटर के बारे में। जैसा कि मैंने आप सभी को बता ही दिया था पहले कि किलो लीटर, डेका लीटर, हेक्टोलीटर, ठीक है, डेसीलीटर, सेंटीलीटर, मिलीलीटर। लेकिन आज इसके अलावा हम पढ़ेंगे कि एक लीटर में कितने गैलन होता है, एक गैलन में कितने लीटर होता है, वन क्यूबिक मीटर में कितना लीटर होता है, वन क्यूबिक सेंटीमीटर में कितना एमएल होता है, 1barrel में कितना लीटर होता है। तो आइए बिना देर किए शुरुआत करते हैं। देखिए 1 लीटर में होता है point two six four US gallon. ये गैलन जो यूनिट होती है ये नॉर्मली यूएस या हम आउटसाइड इंडिया यूज़ करते हैं। इंडिया में तो नॉर्मली आपको लीटर ही मिलता है। जैसे अगर आपको 1 लीटर पेट्रोल हो गया, हाल ही में तो एक लीटर पेट्रोल का जो प्राइस आई थिंक 110 हो गया। अब यहीं अगर आप यूएस में जाते हैं तो वहाँ गैलन में हर चीज़ काउंट होती है। तो आपको ये मालूम होना चाहिए, क्या भरोसा आज आप इंडिया में कल को यूएस में पहुँच गए तो, तो मालूम होना चाहिए ना कि एक गैलन में कितना लीटर होता है, तो 3.785 लीटर होता है। उसके बाद आता है 1 क्यूबिक सेंटीमीटर में कितना एमएल। आप बोलते हैं ना भैया 500 सीसी की गाड़ी लेना है, 1000 सीसी की गाड़ी लेना है, तो ये सीसी क्या है, ये 1 सीसी क्या है, सीसी को ही तो हम बोलते हैं 1 क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है। अब आपने बोला भैया 1 सीसी इतना हो गया, मेरे को 1000 सीसी की बाइक चाहिए, 1000 सीसी, तो 1000 सीसी क्या हो गया, मतलब 1000 सीसी मतलब हो जाए 1000 एमएल, मतलब उसका जो इंजन होगा उसकी कैपेसिटी होगी 1 लीटर की, ठीक है। तो आपका 1000 सीसी का मतलब हो गया 1 लीटर। मतलब अगर किसी इंजन में, इंजन अगर 1000 सीसी का है तो उसकी जो कैपेसिटी होती है वो 1 लीटर की हो जाती है, ठीक है। वैसे आप अगर बड़ी कार लेते हैं तो वहाँ पर 2000, 3000, पाँच पाँच हज़ार तक की सीसी तक की जो, अ, कार्स होती हैं, जो बड़ी हैवी ड्यूटी, अ, मोटर व्हीकल होते हैं, राइट। आपका ट्रक हो गया तो उसमें क्या 1000 सीसी में आपको काम चल जाएगा, नहीं ना। तो ये आपका सीसी क्या हुआ यहाँ पर, अ, आपका, अ, एमएल में कितना हुआ, 1 क्यूबिक सेंटीमीटर होता है 1 एमएल। उसी तरीके से आप कन्वर्ट कर सकते हैं कि भाई साहब आपकी गाड़ी अगर 1000 सीसी की तो कितना लीटर आपकी कैपेसिटी हो जाएगी, वो 1 लीटर की है 1000 एमएल की, क्योंकि आपको होता है 1 लीटर में कितना होता है, 1000 एमएल होता है, ये तो आपको मालूम ही होगा 1 लीटर में, राइट। अब उसके बाद हम बात करते हैं 1 बैरल। अब आपको मालूम है पेट्रोल के प्राइस, प्राइस तो दिन रात बढ़ ही रहे हैं, लेकिन जो, अ, स्टैंडर्ड यूनिट है जिसमें बैरल हम खरीदते हैं, जो पेट्रोल हम जब रॉ पेट्रोल खरीदते हैं तो उसे हम लीटर में नहीं खरीदते हैं, उसे बैरल में खरीदा जाता है। अब बैरल क्या होता है, एक टंकी होती है, उस टंकी के हिसाब से उसको बता, बांटा जाता है। 1 बैरल में होता है 158.98 लीटर, ऐसे अप्रॉक्सीमेटली 158 या 159 भी बोलते हैं हर जगह, कहीं कहीं जगह, बट कोई दिक्कत नहीं, 158.98 ही आप याद रखें। ऐसा ही एक क्वेश्चन आ गया था जिसमें क्वेश्चन क्या आया था, आपके जो राहुल गांधी जी हैं, राइट, उनसे सवाल पूछ लिया गया था कि 1 बैरल में कितना लीटर या समथिंग कुछ ऐसी, अ, इनका इंट्रोडक्शन चल रहा था, अ, वहाँ पे न्यूज़ चैनल पे, तो उन्होंने कुछ बोल दिया था गलती से कि भैया अभी 1 लीटर पेट्रोल का भाव इतना चल रहा है इंटरनेशनल मार्केट में, जबकि वो उसका प्राइस जो होता है वो बैरल में नापा जाता है, ठीक है, बैरल में ही उसका प्राइस बताया जाता है। तो आइए हम जानते हैं, कुछ क्वेश्चन करते हैं इनके बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा सीसी, गैलन और बैरल के बारे में, ठीक है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं, मान लो आपकी गाड़ी।
मान लो आपकी गाड़ी है कोई, मान लो बुलेट हो गई, बुलेट सबको शौक होता है, बुलेट गाड़ी है। अब उसका इंजन है आपका कितने सीसी का, मान लो साढ़े छः सौ सीसी का। अब आपको बोला भैया साढ़े छः सौ सीसी का इंजन है बुलेट की गाड़ी का, अब मुझे बताओ कितना एम एल वो कन्वर्ट करेगी, तो ठीक हमको मालूम है कि वन सीसी में कितना होता है, वन एम एल होता है, ठीक है। तो साढ़े छः सौ सीसी कितना हो गया, साढ़े छः सौ सीसी मतलब वन मल्टीप्लाइड बाय सिक्स फिफ्टी, ठीक है। तो ये कितना हो गया सिक्स फिफ्टी एम एल, ये आपका आंसर। मतलब आपको अगर ये मालूम है कि one cubic centimetre one M L होता है तो आप जाहिर सी बात है उसको सीसी कन्वर्ट कर सकते हैं एम एल में, ये आपको मालूम पड़ गया। अब बोला भैया कि मुझे एक काम कीजिए, सिक्स फिफ्टी एम एल को लीटर में कन्वर्ट करना है, कि भैया सिक्स फिफ्टी सी सी को अब लीटर में कन्वर्ट करना है। यहाँ पे अगर मैं इसे लीटर में कन्वर्ट करता हूँ तो देखो इसके आगे क्या क्वेश्चन बन जाएगा। आपको होता है कि वन लीटर कितना होता है, थाउजेंड एम एल, ये तो आपको मालूम है। अब सिक्स फिफ्टी एम एल क्या हो जाएगा, तो आपका सिक्स फिफ्टी एम एल को करना पड़ेगा आपको सिक्स फिफ्टी डिवाइडेड बाय थाउजेंड, ठीक है। ये जीरो से ये जीरो कटा और जीरो तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट, मैंने आपको बताया था जीरो से जीरो कट जाता है और जितने जीरो बचते हैं, और अगर मुझे डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो जितने जीरो हैं उतने डिजिट के बाद डेसिमल लग जाएगा, तो वन टू और उसके बाद डेसिमल, तो जीरो पॉइंट सिक्स फाइव ये लीटर आपका आंसर आ जाएगा। अगर आपने मेरे बेसिक वीडियोस देखे हैं जहाँ पर मैंने आपको डेसिमल का कन्वर्जन, जीरो का बेसिक्स सभी सिखाया है मैंने, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या मेरे पुराने वीडियो जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है वहां पर भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपने कन्वर्ट करा। ऐसे ही बेसिक क्वेश्चन आते हैं लाइफ में। ज़रूरी नहीं है कि पढ़ाई आप इसलिए करें सिर्फ आपको एग्जाम देना है या कुछ पास होना है, क्योंकि बेसिक चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए। कल को अगर आपका इंटरव्यू है और आपको बोला भैया आपको यही नहीं मालूम कि भैया पेट्रोल आपका बैरल में आता है कि लीटर में आता है, तो ये तो कहीं ना कहीं जनरल नॉलेज का भी सवाल है ना। आपको ये नहीं आता आपकी बाइक कितने सीसी की है, वो कितना एमएल खर्चा कर रही है, आपका कितना पेट्रोल लगेगा, तो ये तो आपको यहाँ से मालूम पड़ेगा ना, राइट। तो ये सब चीज़ें आपको मालूम होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो हमेशा की तरह लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। शेयर करते हैं तो मुझे खुशी होगी अगर आप शेयर करेंगे तो। मैं ज़रूर चाहता हूँ कि ias unpad की जो फैमिली है वो जल्द से जल्द ग्रो करे, ठीक है, ये बड़ा परिवार बने। धीरे धीरे मैं आपको इतने सब्सक्राइबर तो हो चुके हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ और भी सब्सक्राइबर बने और धीरे धीरे ये फैमिली ग्रो करे, ठीक है। तो उम्मीद करूँगा ये आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।